नमस्क्राइब कैसे हैं आप सर्फ वेल्टम तू निग्लक्स पर करका आज में रेसिपी लेकर आई हूँ दस मेट में बनने वाले केक की जो हम बनाएंगे एक अपम पैन में दोस्तों कभी-कभी होता है ना बच्चे बहुत जित करते हैं कि मुझे अभी चाहिए मुझे चाह चाहिए एक कप मैदा आप किसी भी कप से या कटोरी से बोल से जो भी हो आपके पास आप इससे माप सकते हैं इसे चाहन लेंगे और साथ ही में इसमें डाल रही हूं में आफ टीज़पून बेकिंग पाउडर और बंफॉर्थ टीज़पून बेकिंग सोटा इसे चाहनना ज़रूरी है इससे air bubbles आते हैं और हमारा केग बहुत spongy बनता है तो आप यह skip मत करेगा चान लीजेगा चान के इसे mix कर लेंगे और इसे तोड़ा सा वेनिला एक्स्ट्रेक्ट या आप चाहे तो कोई भी जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो आप उसमें एड़ कर सकते हैं और इसे बहुत अच्छी से मिक्स करेंगे जब तक कि चीनी अच्छे से घुलना जाए हमें चीनी को घुलने तक इसे mix करना है तो देख रहे हैं आप इसका टेक्च्च्चर चीन्ज हो रहा है चीनी प्ल चुकी है अब इसमें हम डालेंगे मैधा जो हमने चान के रखा था मैं दो बार में डाल रही हू जिससे इसमें लंप नहीं रहें और इसको धीरे-धीरे से mix करना है वापस बचा हुआ जो है वो भी डाल देते हैं इसमें देखें बैटर त्यार हो चुका है अब देख रहें कितना स्मूध और सिल्की निख रहा है बस आपको यही कंसिस्टेंसी चाहिए अब आम लेंगे एक अपम पैन और इसमें थोड़ा सा ओल लगा के से चितना कर लेंगे और इसमें डाल देंगे बैटर अगर आपके पास अपम पैन नहीं है तो आप किसी भी पैन में इसी बैटर से पैनकेक भी बना सकते हैं आप चाहे तो इडली स्टैंड में भी बना सकते हैं बस उसके लिए हमें देसे कुकर में केक बनाते हैं वैसे कुक करना होगा पैन में बैटर हम ने डाल दिया है अब इसे पका लेते हैं इसे लो फ्लेम पे लगबग 8 से 10 मिनट के लिए पकाना है इसे ढग देते हैं और लगभग 8 मिनिट के लिए वेट करेंगे 8 मिनिट हो चुके हैं चले चेक कर लेते हैं ये देखें, आप देख सकते हैं हमारे केक कितने स्पॉंजी दिख रहा है ये उपर से बहुत ही फूल गए है तो इन्हें टर्न कर देते हैं आप चाहें तो इसी ठाइम पर इसे निकाल के खा सकते हैं लेकिन मैं चाहती हूँ कि दूसरी तरफ पीस में थोड़ा सा कलर आ जाए उसे पकाने में बहुत ज़्यदा टाइम नहीं लगेगा गैस आपको आफ कर देनी है तो कि अभी भारा पैन गरम है यह ऐसे ही इसमें कलर आ जाएगा तो सबको पलट देते हैं मैं आपको चेक करके दिखा देती हूँ कि यह पके हैं यह नहीं तो हमने इसमें एक टूटपीक या कोई भी स्टिक ली है और उसको मैं आपको दिखाती हूँ यह तम ख्लीन निकली है आप इससे चेक कर सकते हैं, सिर्फ दस मेट में बनके तयार हो गया है ये, निकाल लेते हैं, अब ज़रूर ट्राइ करिए, आपके बचों को बहुत पसंद आएगा, आप चाहे तो उन्हें टिफिन में भी दे सकते हैं, और बना के अगर आप रगते हैं, तो ये तीन से चार करिए, मैं आपको एक दोड़ के दिखाती हूँ, ये अंदर से कितना सॉप्ट है, ये देखिए, वाओ, आप भी ज़रूर ट्राइ करिए, तो दोस्तों कैसी लगे आपको आज की रेसिपी, मुझे कमेंट बोक्स में ज़रूर बताएगा, और अगर रेसिपी अची लगे, तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा, फिर मिलती हूँ, एक नई रेसिपी के साथ, तब तक हे लिए, टेक केर, बाबाई